नमस्कार मैं हूँ दिवे बिहारी निउस में आपका स्वागत है आज है दस अगर्स्त दिन सनिवार खर्वक्यों बढ़ने से पहले एक नदर सुर्खियों पर सरक पर दोलने वाली गार्यों की तैह होगी स्पीरली में जमाबंदी को अपने आधार और मोबाइल नमबर से संबन्द करवाने की दी जा रही सला बिहार की सबसे उची पक्षी साला राजगीर में बन कर हुई तैयार 20 अगर्स्त के बाद बिहार के गावों का होगा सर्वे देशी गौपालन प्रोट सहान योजना के लिए इस दिन से आवेदन होंगे शुरू इस साल के अंत में भारत और एस्ट्रेलिया के बीच होगी बॉर्डर गावसकर ट्रॉफी अब चले भरतें आप तके 25 बरी ख़बरों के और विस्तार से MP Power Generating Company ने निकाली भरती MP Power Generating Company Limited द्वारा Electrician सहीत कई पदों पर भरती निकाली गई है इच्छो को मिद्वारिस के आधिकारिक वेबसेट mppgcl.mp.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं आवेदन करने के इंतमत्त थी 21 अगस्त है आवेदन प्रक्रिया एकदम ने सुलक है इस भरती के लिए जरूरी है कि मद्वारों ने 10 भी पास किया हो और मानेता प्राप्त संस्थान से ITI की डिग्री प्राप्त की हो और मद्वारों की IUC मा 18-25 साल के बीच में होनी चाहिए बरती से संबंधित सर्थिक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अजिस सूचना को देख सकते हैं जमाबंदी को अपने आधार और मोबाइल नंबर से संबध करवाने की दी जा रही है सला बिहार सरकार ने सभी रहीतों से अनुरोध किया है कि अपने जमाबंदी को अपने आधार और मोबाइल नंबर से संबध करवाएं बिहार सरकार स्वेक्षा से जमाबंदी पंजी में आधार और मोबाइल नंबर जोने का अभियान चला रही है जमाबंदी से संबंधित, सभी प्रकार की सेवाईन जैसे दाखिल खारिज, LPC लगान और राजस्व नियायाले में दायरवाद के संबंध में जानकारी मिलेगी आधहार सीडिंग के लिए अपने हलका के राजस्व करमचारी से संपर्ग करना होगा सरक पर दोरने वाली गारियों की तैह होगी स्पीड लिमिट, बिहार में कई सरक हाथसे गारियों की अधिक स्पीड की कारण भी होते हैं लगातार हो रहे सरक हाथसों को देखते वे बिहार सरकार ने गारियों की स्पीड लिमिट तैह करने का फैसला किया है इसका फैसला कैबिनेट की बैठक में लिया गया है कैबिनेट बैठक सीम नितीज के अध्यक्सता में हुई है इसले कर कमीटी का गठन भी हो चुका है अब रोड पर दौने वाली गारियों की अधिक्तम गदी क्या होगी सरकार इसका फैसला लेगी यदि कोई से तैय लिमिट से उपर गारी चलाता है तो उस पर कारवाई की जाएगी आपके हिसाब से स्पीड लिमिट को तैय करने से सरक हाथसों में कमी आए गया नहीं हमें कॉमेंट मेलेक का जरूर बताएं 20 अगस्त के बाद बिहार के गावों का होगा सर्वे 20 अगस्त के बाद से बिहार के सभी 45,000 सभी अधिक गावों के सर्वे की प्रक्रिया सुरू होने वाली है सर्वे के दौरान जमीन पर मौजूद सनचनाओं का वर्तमान भौतिक स्वरूप के आधार पर उन्हें स्रेनी बध किया जाने वाला है सर्वे के दौरान राजसरकार आपके गाउं में कहां कितने घर हैं, कुए हैं, बगीचे हैं, सभी को जानने की कोसिस करेगी इसके लिए एक सूजी तयार की गई है, जो 177 विभिन विसेस्टिताओं से संबंदित है सर्वे से सरकार ये जान सकेगी कि जमीन की मूल प्रकिरती क्या है, यदि जमीन पर किसी तरह की सनचना या अन्य कोई चीज मौजूद है, तो सर्वे में इसका उलेक भी होगा बिहार के सबसे उची पक्षी साला राजगीर में बनकर होई तयार, राजगीर के जो सफारी में पक्षी साला बनाये गया है, इसकी उचाई करीब 50 फिट है, जहां देसी और विदेसी दूनों मिला कर 100 से भी अधिक पक्षियों को रखने की वेवस्ता है यहाँ पर पक्षियों के आवास की नजदीक, उनका वैज्ञानिक नाम और उनके जीवन प्रनाली से संबंदित होर्डिंग भी लगाए जाएंगे इसे चातर और पक्षि विज्ञान के सोधार्ती को काफी फायदा होगा वे इन पक्षियों के संबंध में जानकारी ले सकेंगे, इस पक्षि चाला का उद्गाटन सितंबर महीने में होगा इस संबंध में एवियरी के इंचार्ज अर्विंद कुमार ने जानकारी दी है उन्होंने कहा है कि ये पक्षियों के रख रखाव की घेरानुमा बरी सरचना है पक्षि यहां आकास में उड़ने का वक्खुवी लुथ उठाए सकेंगे इसमें दोसों से भी अधिक बास, फलदार और फूलदार पौधे भी लगाए गए है प्रिपेड स्मार्ट मीटर में रीचार्ज के बाद कट रही बिजली की सिकायत हुई दूर कई बिजली उभोगता प्रिपेड स्मार्ट मीटर को लेकर ये सिकायत कर रहे हैं कि बैलन्स नहीं रहने पर उनके बिजली का कनेक्शन कार दिया जाता है और जब रीचार्ज करवाओ तो तुरंत विजली के आप पूर्ती नहीं मिल पाती है विजली औभोगताओं के लगातार आरहिन सिकायतों के बाद विजली कमपनी द्वारा ये व्यवस्था की गई है कि अब रीचार्ज के 5 मिनट के अंदर विजली और भोगता अपने घर की बिजली आप पूर्ती खुद से आरंब करवा सकेंगे इस संबंध में बिजली के आला अधिकारी ने जानकारी दिये कि अब नई तकनीक वाले स्मार्ट मीटर आ गये है इस मीटर के पास एक बटन लगा होता है यदि बिजली उभोगताओं के रीचार्ज खत्म होने के बाद बिजली बंध हो जाते हैं और रीचार्ज के बाद भी बिजली का कनेक्शन वापस नहीं आ रहा है तो स्मार्ट मीटर में लगे बटन को दबाना होगा बटन दबाते ही उभोगताओं के मोबाइल पर एक नंबर आएगा इस नंबर पर जब बिजली उभोगता कॉल करेंगे तो बिजली आप पूर्ती आरंब कर दी जाएगी तीन दिन स्कूल नहीं आए बच्चे तो बच्चों के घर पहुंचेंगे सिक्षक सिक्षा विभाग बिहार में सरकारी स्कूलों की विवस्ता को पट्री पर लाने की पूरी कोसिस कर रही है सिक्षकों के साथ साथ बच्चों के उपस्तिती पर भी विभाग खास से नजर रख रही है इसी करी में सक्षा विभाग द्वारा कहा गया है कि यदि कोई बच्चा तीन दिन तक अगातार स्कूल नहीं आता है तो अभी भावकों को प्रधाना ध्यापक सूचना देंगे यदि तब भी बच्चे स्कूल नहीं आते हैं तो सक्षक बच्चे के घर जाएंगे फिर सक्षक अभी भावक से बच्चों के स्कूल नहीं आने का कारण पूछेंगे और अभी भावक बच्चों को स्कूल भेजे इस बात के लिए प्रेडित करेंगे अभी भावक और सक्षवक के बीच नियमित बैठक भी बीच बीच में आयोजित होती रहेगी साथ ही सबी स्कूलों में एक हैड़ बॉय और एक हैड़ गल का चैन भी होगा फास्ट टैग नहीं होने पर भी अब टोल पलाजा पर नहीं देना होगा दोगुना टैक्स जाने कैसे जब भी हम एनेच की जर्ये चार पहिया वाहन से सफर करते हैं तो इस दोरान हमें टोल टैक्स चुकाना पड़ता है टोल टैक्स चुकाने के लिए एनेच याई के तरफ से हमें फास्ट टैक की सुवधा दी गई है इसका इस्तिमाल कर कुछ ही सेकेंड में हमारा टोल टैक्स कट जाता है और लंबे कतार में खरे रहने की जरूरत नहीं होती है हालंकि कई लोग ऐसे भी होंगे जिनके वाहन पर fast tag नहीं लगा होगा fast tag नहीं लगे होने के कारण हमें दोगुना toll tax देना पड़ जाता है अगर आपके पास भी fast tag नहीं है या आपका fast tag काम नहीं कर रहा है तो आपको परिसान होने की जरूरत नहीं है जिनके पास fast tag नहीं है वें prepared and touch go card खरीद सकते हैं यह आपको toll plaza पर लगी POS मसीन पर आसानी से मिल जाएगा और इसका इस्तिमाल करने से आपको दोगुना toll tax भी देने की जरूरत नहीं होगा बिहार pattern में आज हम बात करेंगे बेगू सराई के बारे में बेगू सराई बिहार के अर्तिस जिलों में से एक है यदि आप यहाँ घूमने या यहाँ आने की planning बना रहे हैं तो ऐसी कई जगें जहाँ आप घूम सकते हैं बेगू सराई में सबसे ज़्यादा धार में परिटन असल है यह जिला गंगा नदी के उतरे किनारे परस्तित है यहाँ जब आप घूमने आएंगे तो आपको यहाँ कावर जील जै मंगला मंदिर नौलखा मंदिर देखने को मल जाएगा आप चाहे तो यहाँ आ सकते हैं रक्षा बंधन के अफसर पर सीम नितीष ने प्रदेश की बेहनों को दिया बरा तोफ़ा रक्षा बंधन का तेवहार आने वाला है ऐसे में मुख्य मंत्री से प्रदेश के मा बेहनों को बरी खुशकबरी मिली है मुख्य मंत्री न अधिकारियों को निर्देश देते वे कहा है कि इस दिन बहने अपने भाईयों को राखी बांधने के लिए जाती है निवंधन के लिए 133 कोचिंग सेंटर के आविदन को किया गया अस्विक्रित समाहर नालय इस्तित सभागार में बिहार कोचिंग संस्थान अधिनियम 2010 के तहत गठित जिला अस्तरिय कोचिंग निवंधन समीती की बैठक होई थी इस बैठक की अध्यक्स्ता पटना डियम डॉक्टर चंदर सेखर सिंग का रहे थे इस दोरान कई बरे वरिया अधिकारियों और समीती के सदस्यों ने जानकारी दे की जिला में कोचिंग के निवंधन के लिए कुल 936 आविदन प्राप्त हुए थे इन में से 413 आविदनों को पहले ही निसपादन करते वे 413 कोचिंग का निवंधन पहले हो चुका है वहीं बचे आविदनों में 133 की जांच हुई और जांच के बाद ये सभी निवंधन के लिए आयोग्य पाए गया है इसले इनके आविदन को भी औस विक्रत कर दिया गय है अब दिलाधिकारी ने उस विक्रत हुए आविदनों की सूची अनुमंडल बार अलग-अलग करके संबंदित अनुमंडल बदाधिकारी को अप्लब्द करवाने के निर्देश दिये हैं Instagram पर आया बड़ा अपडेट Instagram को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है पहले यूजर्स Instagram में एक पोस्ट में आधिक्तम 10 फोटो या वीडियो ही सेर कर पाते थे लेकिन अब इससे बढ़ाकर 20 कर दिया गया है इंस्टाग्राम के सबडेट के बाद अब लोग आसानी से एक साथ कई वीडियो और फोटो आसानी से सेर कर सकते हैं आपको बता दे कि योज़स को स्लाइट्स के साथ कुलाइब करने और म्यूजिक सेर करने का उप्शन भी दिया जाता है देशी गौपालन प्रोट चाहन योजना के लिए इस दिन से आविदन होंगे शुरू बिहार सरकार की तरब से देशी गौपालन प्रोट चाहन योजना चलाई जा रही है इस योजना के तहट दुधारू मवेसियों या हीफर के डेरी इकाया स्थापत करने के लिए 15 अगस्त से आविदन सुरू किये जाएंगे आविदन करने के लिए आपको https// dairy.bihar.gov.in पर आना होगा आविदन के लिए जरूरी है कि आपके पास आधार कार्ड, जमीन की रसीद, जाती प्रमान पत्र, प्रसेक्षन प्रमान पत्र, बैंक, पास्बुक और फोटोग्राफ मौजूद हो बिहार के लाको सिक्षकों की समस्या को लेकर सिक्षा मंत्री से मिलने आये प्रतिनिधी मंदल, बिहार के सिक्षा मंत्री सुनील कुमार से बिहार के लाको सिक्षकों की समस्या को लेकर एक प्रतिनिधी मंदल मिलने आया था, ये प्रतिनिधी मंदल बिहार माधमिक सिक्षक संग के अध्याक्षर अगुवन्स प्रसाद सिंग और महा सचीव सत्रोगन प्रसाद सिंग के नेतरित्व में आया था इस मुलाकात को लेकर सत्रोगन प्रसाद ने बताया कि मंत्री ने सिक्षकों के एच्छिक पदस्थापना सहित दूसरे विसेओं पर सिक्षकों और छात्रों के हित में उधारता पूर्वक विचार करने का आस्वासन दिया है अब ड्रोन के जरीए खाद और कीटनासक का खुद से ही किसान करेंगे छरकाव प्रदेश के किसान अपने खरी फसल पर खुद ही ड्रोन के जरीए कीटनासक और खाद का छिरकाव कर सके इसके लिए उन्हें प्रसक्षित किया जाएगा कई बार किसान ड्रोन से अपनी फसल पर कीटनासक और खाद का छिरकाव करने के इंतजार में ही रह जाते हैं जिस वज़ा से इसमें देरी हो जाती है, लेकिन जब वे खुद इस मामले में प्रसक्षित रहेंगे तो इसके लिए उन्हें इंतजार नहीं करना होगा, इससे गाउं के लोगों को भी रोजगार का अपसर मिलेगा, इसके लिए राजिक 101 अनुमंडलों में एक किसान या फा अधी दो दिवसिय रहेगी, प्रसक्षिन प्राप्त करने के बाद किसान सेतंबर महीने से अपने खेट में खुद से ही ड्रोन के जरिये, खाद और कीट नासर का छिरकाव कर सकेंगे, पी एन बी बैंक से 22 लाख रुपे लूट के मामले में पुलिस ने अपराधियों की की गिरफतारी, अभी हाल में ही पंजाब नेशनल बैंक से 22 लाख के लूट का मामला सामने आया था, इस मामले में पटना पुलिस ने अपराधियों को गिरफतार कर लिया है, जहां लूट मामले में मास्टर माइंड, जमीन, काडोबारी, घंस्याम, गिरी समित दो लोगों की गिरफतारी हुई है, आपको बता दे कि लूट किस घटना को कोख्यात अपराधी, संतोस बकरिया गैंग ने अंजाम दिया था, लेकिन अभी तक ये पुलिस की गिरफत में नहीं आये हैं, पुलिस ने जिन अपराधियों को गिरफतार किये हैं, उनके पास से 28,000 रुपे क बरामद हुए हैं, घंस्याम की निसान देही पर संतोस बकरिया के किसी नजदीकी के घर से पुलिस ने दो लाख रुपे भी बरामद किये हैं, प्रदिस के इंजलों में भारी बारिस की है संभावना, मौन्सून की गतविदिया जारी है, कई जगों पर अच्छी खासी वर जारी किया गया है, वहीं पश्चिम चंपारन पूर्वी चंपारन मुसबपरपूर और वैसाली में कि अदो अस्थानों पर भारी वर्षा को लेकर यलो अलट जारी किया गया है, पार्टली पुत्रा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को गवन के मामले में सोकॉज पूर्टिस भेजा है, साथ ही वाइस चांसलर से वनेतिकत मामले में निर्ने लेने की सक्ती भी छीननी गई है, आपको बता दे कि विधान सवा मौन्सून सत्र के दोरान पार्टली पुत्रा यूनिवर्सिटी के कई कॉलेजों में प्रिंस्पल भाली में बरे पैमाने पर गर्वरी का मामला उठा था, इसके बाद विसी को सो कौज जारी किया गया। इस प्रस्तावित विधयक में एक और बरे बडलाव की चर्चा है, इस बडलाव के तहत कमपणी के निदेशकों को के सबस्टेंशियल इंटरेस्ट को एक बार फिर से परिभासित किया गया है, अब इसके तहत 5 लाक रुपई की वर्तमान सीमा को बढ़हा कर 2 करोर रुप ह गया कंप गया के नने तीरन दाजों ने किया कमाल, गया के नने तीरन दाजों ने अपना जलवाँ विखेर कर पूरी राजी का नाम依ुट्ष किया। दरसल पटना के पठले पुत्रा स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स में 6-8 अगस्त तक तरीतिये राजाकर्ण राजे अस्तर्य तिरंदाजी प्रतियोगिता आयोजित हुई थी इसमें गया ओवरॉल चैंपियन बन गया गया के नन्य तिरंदाजों ने इस प्रतियोगिता में 9 गोल्ड, 8 सिल्वर और 10 ब्रॉंज मेडल अपने नाम किये हैं रतियोगिता में सफलता पाने के बाद जैसे ही अपने घर पहुँचे तब इनका रेलवे स्टेशन पर ढोल नगारों के साथ स्वागत किया गया, इन्हें माला पहनाया गया और मिठाई खिलाए गी, अपने इस स्वागत को देखकर सभी नन्य तिरंदाज भी काफी खुस नजर आ रहे थे। उन्हें एस मुकाम पर पहुँचाया है और अब इन्होंने रजद पदक जीतकर एक नया करतीमान अस्थापित किया है इस साल के अंत में भारत और ऐस्ट्रेलिया के बीच होगी बॉर्डर गावश advertise का ट्रॉफी इस साल केंथ में बॉर्डर गावसकर ट्रोफी भारतिय टीम और ऐस्टेलिया के बीच खेली जाने वाली है इस दौरान दोनों टीमों के बीच पांच टेस्ट मैच होंगे ये सिरीज दोनों ही टीमों के लिए काफी एहम है क्योंकि ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप 2023-25 के फाइनल में तभी जगा मिलेगा जब दोनों टीम इस सिरीज को जीतेगी आपको बता दे कि वर्स्ट 1991-92 सीजन के बाद पहली बार ऐसा होगा जब इन दोनों टीमों के बीच पांच मैचों की टेस्ट सिरीज खेली जाएगी कई कानों से दर्जह भारति दिहास में आज की तारीख आज के दिन वर्स 894 में वीवी गिरी का जन्म हुआ था ये देश के चौते राष्ट पती बने थे आज के दिन वर्स 2008 में चिन्नई के एक लैब में अंटी एड्स वैक्सीन का सफल परिक्षन किया गया था आज के दिन वर्स 860 में विस्नु नारायन भात खंडे का जन्म हुआ था ये एक हिंदुस्तानी सास्त्रिय संगीत के विद्वान थे आज के दिन वर्स 1916 में प्रेम अधीप का जन्म हुआ था ये भारतिय सिनेमा के अभिनेता थे आज के ये दिन वर्श 1986 में सौरव घोसाल का जन्म हुआ था ये एक भारत के सीर से स्क्वैस खिलारी है स्रम मंतराले के तहट रोजगार प्रदान करने का किया जा रहा दावा इंस्टाग्राम पर एक विग्यापन प्रसारित हो रहा है इस विग्यापन में स्रम मंतराले के तहट रोजगार के अफसर प्रदान किये जाएंगे इसका दावा किया जा रहा है लेकिन आपको बता दे कि ये दावा पूरी तरह से फरजी है P.I.B. FACTS चेक ने भी इस खबर को पूरी तरह से फरजी बताया है इसलिए सरह के बारल पोस्ट से साबधान रहे साथ ही ऐसे पोस्ट को किसी से सेर करने से बचे हफ़ते के आखरी कारोबारी सतर में भारती बाजार तेजी के साथ हुआ बंद हफ़ते के आखरी कारोबारी सतर में गलोबल संकीतों की वजह से भारतीय सेयर बाजार सांदार तेजी के साथ बंध हुआ है बाजार में ये तेजी IT energy और banking सेयरों में खरीददारों के चलते रहें बाजार में तेजी वापस आती दिख रही है क्योंकि अमेरिका में मंदी आने का खत्रा टलता जा रहा है बीते दिन कारूबार खत्म होने पर बीएसी सेंसेक चाट सो बीस अंकों की तेजी के साथ 89,706 और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 250 अंकों की तेजी के साथ 24,366 अंकों पर क्लोज हुआ है हम प्रेज़े दिन आप से पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगा अगर उसको जवाब बताएंगे जो कि बिपीस से बिहार पुलिस दरोगा समेट से अन्य प्रदोगी परेख्शों में काम आएंगे सवाल इतिहास बिहार स्पेसल विज्ञान का इंडरफेर्स और भुगोस रहेंगे पूछे के 5 सवालों में आपने कितना संहीुतर दिया यहां में कॉमेंट वैले का जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है हाली में हीरो सीमा दिवस का बनाये गया है अउप्शन A 4 उगस्ट उप्शन B च्योगस्ट उप्शन C 5 उगस्ट किस ने इंडिया एड़िरेट हंड़ेड लॉंज किया है? आप्षन है प्यूस गोल, आप्षन भी राजनाद सिंग, आप्षन सी एं चिराग पास्वान, आप्षन भी जगदीव धनखर, इसका सही आप्षन प्यूस गोल. हाली में पेरिस ओलंपिक दोजाज चौबिस के समापन समारों में भारत की ध्वज वाहग कौन होंगी ओप्सन नीरज चोपरा, ओप्सन भी ए मीराबाई चानू, ओप्सन सी ए मनुभाकर, ओप्सन भी ए दीपक दहिया, इसका सहींतर है मनुभाकर ओप्सन भी ए डॉक्टर जाकीर हुसैन, ओप्सन भी ए डॉक्टर राजिंदर प्रसाद, ओप्सन भी ए जैराम दास दौलत राम, ओप्सन भी ए माधविसरी हरी, इसका सहींतर है जैराम दास दौलत राम निम्र में से बिहार की कौन से मुख्यमंत्री बिहार विधान परिशत की अध्यक्ष सु रहे हैं पंकज कुमारदाज, मुहमद अस्厲害 कमाल, मुहमद साकिर उसे नवीकुमार, गोनर सर्मा, अतिक खान, बिरजुकुमार, विवाकुमारी इसके साथ ही वर्ते आज के सवाल के और राद का सवाल है कि आपके शेत्र में संचालत होने वाले कोचिंग संस्थान नियमों का पालन कर रहे हैं हमें कॉमेंट में लिखका जरूर बताएं आज के लिए नहीं बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते हैं बिहारी न्यूज और साथ ही कि आप यूटूब से देख हैं तो चैनल को लाइक करने और सब्सक्राइब अगर आप फेस्बूक तो देखने हैं तो फेज को फॉलो करने ना भूले धन्यवाद